हालो और वेल्कम फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम देखेंगे फील्ड साइज को यह फील्ड साइज क्या होती है Microsoft Access में और इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं कैसा इसका यूज हम Software बनाने में कर सकते हैं इसी की बात करने वाले हैं तो चलिए Microsoft Microsoft Access 2016 version में start करता हूँ और यहां से blank database पे कर लेता हूँ जैसे blank database पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का scenario create पर कर देना है click जैसे create पर click करेंगे तो यह जो है इस तरह का scenario आपके सामने open हो जाएगा इस तरह का scenario आपके सामने open हो जाएगा अब आपको क्या करना है वो बताता हूँ जैसे माल लीजे ये है view तो यहां पर दो प्रकार के view आपको दिख जाएंगे design view एक data sheet view हमें क्या करना है design view पे click करना है जैसे click करेंगे तो ये इस तरह का कुछ आएगा और यहां पर आप नाम दे दीजे जैसे हम यहां पर field size के बारे में बात करेंगे तो यहां field size ही इस table को नाम दे देता हूँ अब ये field size में पहला जो ये option आ रहा है ID तो ये primary की है primary की के मतलब ये एक unique की है तो चलिए इसको ID ही रहने देता हूँ और यहां पर आ जाते हैं ठीक है यह auto number है आप चाहे तो इसे number भी बना सकते हैं यहां से आप जाएंगे और यहां से आप इसे number बना लेंगे ठीक है अब यहां पर देख सकते हैं यहां पर यह हमने number तो बना लिया है और यहाँ पर name ठीक है और name का जो data type है वो क्या देंगे हम text देंगे ठीक है यहाँ पर इसको save करता हूँ और यहाँ पर name का जो data type है वो हम रखेंगे short text अब यहाँ पर field size देख सकते हैं 255 दिखा रहा है ठीक है यहाँ पर हमने number कर रखा है और यहाँ पर field size दिखा रहा है 255 यह चाहते हैं कि हम केबल 10 के नाम लिख पाएं तो क्या करेंगे तो यहां पर दे देंगे 10 ठीक है तो अब आमें यह सिर्फ 10 डस के नाम लिखने देगा अब यहां पर माली जे तो जरूरत नहीं, field size यहाँ पर हम क्यों लखेंगे, 10, ठीक है, इतना ही रख लेंगे, और चलिए आप यहाँ से करते हैं, view पर click, और यहाँ से yes कर देते हैं, तो आप देख पाएंगे, यहाँ पर id 0 आ रही है, और यहाँ पर name देता हूँ, ठीक है, मैं name क्या देता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ, Mr. Santosh Kumar Pandey, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, Mr. Santosh Kumar Pandey हम लिखना चाह रहा है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ आ रहा है Mr. Santosh, कुमार, आगे मैं बढ़ रहा हूँ, यहाँ पर कुछ भी, यहाँ पर मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, मैं इसके आगे 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यह पूरा का पूरा 10 जो है, space consume कर चुका है, यानि field size हमने क्या दिया था, 10 दिया था, अच्छा, चलिए pen number की बात कर लेते हैं, pen number में क्या होगा, जैसे माल लिजिए हम यहाँ पर pen number देते हैं, कोई pen number लिखता हूँ, यहाँ पर, capital में होता है pen number, यह हम न प्रवलोग, accept कर गया, यहाँ पर भी 0 आ रहा है, यहाँ पर हम इसको change कर देते हैं, यहाँ पर कर देते हैं, 11, और यहाँ पर कर देंगे 12, ठीक है, अब यहाँ पर जो है, हम कुछ लिखते हैं, जैसे माली जी हम लिखते हैं, low case, यह low case लिख दिया, L capital कर लेता हूँ, यह जो की wrong है, तो यहाँ पर accept ही नहीं करेगा, अब जैसे माली जी यहाँ पर देता हूँ, अब यहाँ पर देखे, G के बाद मैं T लिखना चाहरा हूँ, लेकिन यहाँ पर T type ही नहीं हो रहा है, तो यह होता है field size, उमीद करता हूँ कि access में यह field size का क्या महत तो होता है, यह आ आया हुगाई